20 सितंबर यानी आज का दिन इतिहास में खास महत्व रखता है। आज के दिन कुछ ऐसी घटनाएं घटित हुई जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज हो गईं। आज ही के दिन 1388 में दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक तृतीय का निधन हुआ था और आज ही के दिन 1831 में भाप से चलने वाली पहली बस बनाई गई। 30 लोगों की क्षमता व अत्यंत धीमी गति से चलने वाली इस बस के आविष्कारक गॉर्डन ब्रॉन्ज थे। आज ही के दिन 1848 में विज्ञान की प्रगति के लिए अमेरिकन एसोसिएशन बनाई गई थी। आज ही के दिन 1933 में अग्रणी थियोसोफिस्ट, महिला अधिकारों की समर्थक, लेखक, वक्ता एवं भारत प्रेमी महिला डॉक्टर एनी बेसेंट का निधन हुआ था। आज ही के दिन 1943 में द्वितीय विश्व युद्ध में ऑस्ट्रेलियाई सैनिकों ने न्यू गिनी में काईपिट की लड़ाई में शाही जापानी सैनिकों को हराया था। आज ही के दिन उन्नीस सौ चौवन में IBM द्वारा विकसित फोर्ट्रॉन भाषा के पहले प्रोग्राम को कंप्यूटर पर चलाया गया था। आज ही के।